हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Jitendra Ajmera the crazy programmers की तरफ से। normalization की अगली सीक्वेंस में हम लेकर के आए हैं आज 3NF या फिर third normal form. इसके पहले normalization 1NF, 2NF इनके ऊपर हम सेपरेट वीडियोस बना चुके हैं, उनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। पहले एक बार आप उन्हें देख लीजिए ताकि आपको ये वीडियो ज़्यादा आसानी से समझ में आ जाए। तो अब हम इस वाले वीडियो में शुरुआत करते हैं 3NF या third normal form की। ठीक है, यानी कि जो टेबल सेकेंड नॉर्मलाइज फॉर्म तक पहुंच चुकी है और प्रोसेस हो चुकी है वही यहाँ पर आ सकती है, क्योंकि normalization में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेसिंग होती है। तो सबसे पहला जो कंडीशन है वो यही है कि जो टेबल है जिस पे 3NF apply करना है वो ऑलरेडी 2NF के अंदर होना चाहिए। ये सबसे पहली कंडीशन। ठीक है, और 2NF तक का मतलब क्या कि एक तो वैल्यू एटॉमिक हो प्लस साथ के साथ फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी हमने क्रिएट कर दी हो। ठीक है, तो ये हो गया। पार्शियल डिपेंडेंसी जो वो हम उसमें से हटा देंगे। तो ये 2NF table है। तो 2NF के बाद में जो टेबल वो 3NF के लिए अप्लाई हो सकती है। उसके बाद में अब अगला जो है कंडीशन वो क्या है, the table should not hold transitive dependency. ये जो टेबल है उसमें ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं होना चाहिए। ठीक है, अगर ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं है तब तो बाय डिफॉल्ट ये 3NF हो गई, लेकिन अगर टेबल में ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी है, एग्जिस्ट कर रही है, तो हमें उससे हटाना होगा। ठीक है, ये सेकेंड टर्म है। अब ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी क्या होती है, इसके लिए आप हमारा फंक्शनल डिपेंडेंसी वाला वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बट एक बार शॉर्ट में मैं यहाँ बताता हूँ ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी होती क्या है। ठीक है, जैसे कि कोई एक एट्रीब्यूट है, सपोज ए, ए अपने रिकॉग्निशन के लिए डिपेंड करता है बी पे, यानी कि अगर बी है तो बी से हम ए पे जा सकते हैं। ठीक है, ये हो गया। अब कोई एट्रीब्यूट है सी, ठीक है, सी अपने रिकॉग्निशन के लिए किस पे डिपेंड कर रहा है, ए पे, यानी कि इस तरह से। ठीक है, यानी कि ये थर्ड एट्रीब्यूट है और ये ए पे डिपेंड कर रहा है, पर ए तो खुद बी पे डिपेंड है, यानी कि सी ए पे डिपेंड है पर ए तो खुद बी पे डिपेंड है, तो बाय डिफॉल्ट सी किस पे डिपेंड कर रहा है, बी पे। ठीक है, इस तरह से। तो ये जो होती है ये ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी कहलाती है, यानी कि जब कोई तीसरा एट्रीब्यूट पहले एट्रीब्यूट पे डिपेंड कर रहा है ना कि सेकंड पे। ठीक है, मतलब कि डायरेक्टली तो सेकंड पे डिपेंड है पर इनडायरेक्टली पहले वाले पे डिपेंड है, पहला वाले उड़ गया तो सेकंड भी उड़ जाएगा तो तीसरा भी ऑटोमेटिक उड़ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से कुल मिलाकर के ये जो डिपेंडेंसी ये ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी कहलाती है। तो 2NF वाली टेबल में ये डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया सेकंड कंडीशन। तीसरा कंडीशन कि चलिए ठीक है, बाकी जो कॉलम बच रहे हैं टेबल के अंदर जो कि नॉन ट्रांजिटिव या फिर non trivial functional dependency show कर रहे हैं, ट्रांजिटिव का रिवर्स होता है नॉन ट्रांजिटिव, यानी कि ये वाला कंसेप्ट ना हो जहाँ पे, जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यही हो कि ए जो है वो बी पे डिपेंड है, ठीक है, और सी जो है वो भी बी पे डिपेंड है, इस तरह से, ना कि सी ए पे डिपेंड होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो जो बाकी जो एट्रीब्यूट बच रहे हैं वो non transitive functional dependency show करेंगे। कैसे, बिल्कुल इसी तरह से जैसे मैंने यहाँ लिखा है कि ए टेंड्स टू बी, ठीक है, अब यहाँ पे ये मैं एरो हमेशा रिवर्स क्यों बना रहा हूँ कि ए बी पे डिपेंड कर रहा है, तो मुझे तो ऐसा लिखना चाहिए कि ए जो है, ठीक है, वो जो है किस पे डिपेंड करता है, बी पे। लेकिन transitive dependence sorry functional dependencies हमेशा इस तरह से शो करी जाती है। जो एलिमेंट डिपेंड करता है, ठीक है, जो डिपेंडेंट है वो राइट हैंड साइड में आएगा, और जो आ, क्या बोलते हैं डोमिनेंट है वो जो है, जो कि इसको डिपेंड करवा रहा है वो लेफ्ट में लिखा जाएगा, एंड एरो हमेशा डिपेंडेंट की तरफ रहेगा। इसीलिए ये वाला कंसेप्ट सही है, यानी कि वो एट्रीब्यूट जो नॉन ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी शो कर रहे हैं, ठीक है, तो उनके लिए कुछ, उनके लिए भी रूल है। रूल क्या है, ए टेंस टू बी, ठीक है। अब ये ए टेंस टू बी क्या होता है वो मैं समझा देता हूँ। देखिए ए बी ये सब सिंबल्स के नाम है, आप वहाँ पे एक्स वाई जेड कुछ भी ले लीजिए, ठीक है, बस आपको डिफाइन करना होगा। तो ए टेंस टू बी यानी कि बी अपने अपने एग्जिस्टेंस के लिए, सॉरी अपने रिकॉग्निशन के लिए ए पे डिपेंड करता है। ये मैं बार बार वर्ड जो काम में ले रहा हूँ ध्यान से समझिएगा, रिकॉग्निशन, ठीक है। अगर आप फंक्शनल डिपेंडेंसी वाला वीडियो देखेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जिस्टेंस और रिकॉग्निशन में फ़र्क क्या है। एग्जिस्टेंस कि बी अपने एग्जिस्टेंस के लिए ए पे डिपेंड करता है, ए हट गया तो बी भी नहीं बचेगा, ठीक है। और रिकॉग्निशन मतलब कि ए हट गया तो भी बी वहाँ मौजूद है, लेकिन अब उसकी कोई पहचान नहीं है, वो पहचाना नहीं जाएगा, वो एग्जिस्ट कर रहा है पर पहचाना नहीं जाएगा, ये होता है रिकॉग्निशन। तो बी अपने रिकॉग्निशन के लिए ए पे डिपेंड है, तो फिर यहाँ पे क्या होगा, ए जो है वो सुपर की होना चाहिए और बी जो है वो कोई प्राइम एट्रीब्यूट होना चाहिए, यानी कि रिलेटिव, यानी कि सबसे पहली कंडीशन क्या है, 2NF में होना चाहिए। दूसरी कंडीशन कि ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी नहीं होनी चाहिए, अगर है तो हटा दो। और उसके बाद में अब जो दूसरे एट्रीब्यूट बच रहे हैं जो नॉन ट्रांजिटिव है, जो non trivial functional dependency show कर रहे हैं, ठीक है, ए टेंस टू बी वाली, तो उसमें ए जो है वो सुपर की होना चाहिए और बी जो है प्राइम एट्रीब्यूट होना चाहिए। अगर ये कंडीशन भी नहीं हो रही है, कहीं पे भी वायोलेट हो रही है, तो इसको भी हटाना होगा। तो ये तीन रूल जो है अप्लाई होते हैं। अब हम टेबल के थ्रू इसको आसानी से समझ लेते हैं कि ये वर्क कैसे करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल बना रखी है, स्टूडेंट आईडी, नेम, वो किस सिटी में रहता है, किस स्टेट से बिलोंग करता है और वहाँ का जिप कोड क्या है, ठीक है, ये मैंने इस टेबल में डाला है। तो आईडी 1 2 3 4 5, ठीक है, नेम अगर देखें राज, ज्योति, विकास, हर्ष, अजय, सब सेपरेट सेपरेट है, लेकिन अब ट्विस्ट आ रहा है भाई, राज जो है वो भी जयपुर से बिलोंग करता है, तो राजस्थान में स्टेट में ऑब्वियसली बात है, ये रहा उसका जिप कोड जयपुर का। ज्योति जो है वो जयपुर से बिलोंग करती है, यानी कि राजस्थान से, और उसका जिप कोड ये रहा, ठीक है। एंड उसके बाद में विकास की बात करें तो ये पटना से बिलोंग करता है, ये जो कि बिहार स्टेट में है, ये उसका जिप कोड ये है, जिप कोड सारे सिटीज़ के हैं। हर्ष जो है जोधपुर से बिलोंग करता है, यानी कि राजस्थान स्टेट से, और ये उसका जिप कोड है। अजय जो है वो मुंबई से बिलोंग करता है, यानी कि महाराष्ट्र से, उसका जिप कोड ये है, ठीक है। अब इस टेबल में हम अगर कुछ चीज़ें देखें, राजस्थान रिपीट हुआ है, जयपुर रिपीट हुआ है, बिना वजह बार बार डेटा रिपीट हो रहा है।
ठीक है, ये प्रॉब्लम है। क्यों? क्योंकि राजस्थान बार बार लिखना, जयपुर बार बार लिखना, ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, स्पेस यूज़ कर रहा है बिना वजह। ठीक है, ये तो एक प्रॉब्लम हुई। अब फिलहाल इस प्रॉब्लम को तो हम असाइड रखते हैं, साइड में करते हैं, और अब हम इस पर 3NF के रूल अप्लाई करते हैं। क्या ये 2NF में है? 2NF कैसे? कि भाई कहीं पे भी फंक्शनल डिपेंडेंसी जो है, नॉन फंक्शनल डिपेंडेंसी दिख रही है? नहीं। क्यों? क्योंकि पूरी टेबल में एक ही की एट्रीब्यूट है, वो है स्टूडेंट आईडी, उसी से ये सब आइडेंटिफाइड हो रहे हैं। ये किसकी सिटी है? भाई राज की। राज कैसे पहचान में आया? वन से, यानी कि नेम भी एसआईडी पे डिपेंड, सिटी भी एसआईडी पे डिपेंड, स्टेट भी इस पे और जिप भी इस पे डिपेंड है। ये इकलौता प्राइम की, ये इकलौता प्राइम एट्रीब्यूट है और ये इकलौता ही की एट्रीब्यूट है जो कि प्राइमरी की है। ठीक है, तो ये सब इस पर डिपेंड करते हैं। तो ये 2NF में आ गया भाई, पहली चीज़ क्लियर। अब ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी हम देख लेते हैं क्या होती है ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी। यहाँ पे अगर हम देखें नेम एसआईडी पे डिपेंड कर रहा है, बिल्कुल सही। सिटी और स्टेट भी एसआईडी पे डिपेंड कर रहे हैं, पर सिटी और स्टेट साथ के साथ जिप पे भी डिपेंड कर रहे हैं। देखिए लैंग्वेज को घुमा फिरा के नहीं और सिंपल वर्ड्स में बोलूँगा। बाय डिफॉल्ट अगर इस टेबल में खाली जिप भी लिख दें हम, ठीक है, तो उससे भी काम चल जाएगा और बाकी ये टेबल हम अलग कर दें। ठीक है, कैसे, यहाँ देखिएगा, एसआईडी, नेम और जिप, ठीक है, zero one, zero two, zero three, zero four, zero five, ठीक है, नेम हो गया राज, ज्योति, ठीक है, विकास, हर्ष और अजय। हम्म, अब इनके जिप लिख लेते हैं यहाँ पे four two six one nine, ठीक है, ज्योति भी यहीं से बिलोंग करती है तो four two six one nine, ठीक है, five six three two seven, seven six eight nine one, two one nine eight seven. अच्छा, ये जो जिप कोड मैंने काम में लिए, ये फंक्शनल, ये पूरी तरह से फिक्शनल है, हाँ, ओरिजिनल नहीं है। आप यूँ नहीं कि इनको ओरिजिनल मान लो, ये फिक्शनल है, ठीक है, इसे रिकॉर्ड शो करने के लिए। वैसे आप में से ज़्यादातर जनों को पता होगा कि एक्चुअली एग्जाम पेपर्स के अंदर हम कभी भी हमारे रियल जो है वो प्लेसेस शो नहीं कर सकते, क्योंकि ये एक सीक्रेसी मैटर में आ जाता है। तो फिक्शनल वैल्यू ज़्यादा सूटेबल रहती है एग्जाम्पल देने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने फिक्शनल वैल्यू डाल दी है। अब मैंने इस टेबल को एक तो ऐसे बना दिया और दूसरी टेबल जो मैं लेता हूँ वो लेता हूँ मैं सिटी और इनकी जिप की और इनकी जिप, सिटी और स्टेट।
ठीक है, अब ये जिप वापस इधर भी लिखने पड़ेंगे हमें, four two six one nine, पर रिपीटेशन अलाउड नहीं होगा। क्यों अलाउड नहीं? मतलब कि रिपीटेशन करने की जरूरत ही नहीं है। ठीक है, four two six one nine दो बार एक बार लिख दिया, क्यों? ऑब्वियस सी बात है ना, अगर पिन कोड ही सेम है, जिप कोड ही सेम है, तो इसका सिंपल सा मतलब ये है कि एड्रेस सेम होगा। ठीक है, तो four two six one nine, city हो गया जयपुर, ठीक है, और ये स्टेट हो गई राजस्थान। अब अगला लेते हैं five six three two seven, ठीक है, ये हो गए भाई हमारे पटना से, ठीक है, पटना, ये हो गया बिहार। ठीक है, अब अगला जो है वो है हमारा seven six eight nine one, seven six eight nine one, Jodhpur Rajasthan. अब अगला जो है वो है two one nine eight seven, two one nine eight seven, ठीक है, मुंबई महाराष्ट्र। हम्म। तो मैंने क्या किया कि देखिए अब आप आसानी से समझ पाएंगे कि यहाँ पे एक्चुअली ट्रैवल डिपेंडेंसी से कितना बड़ा नुकसान हो रहा है। ठीक है, वो तो हो ही रहा है, एक बार मैं आसानी से समझाता हूँ कि टेबल के अंदर ये सब मैंने डाल रखा है, तो राजस्थान बार बार आ रहा है, ठीक है, जयपुर दो बार आ चुका है, बिना वजह स्पेस घेरना है। उसके बजाय मैं अगर ऐसी टेबल बनाऊँ इस तरह से, ये देखिए, तो यहाँ पे खाली आगे जिप कोड लिख दिए, ठीक है, और जिप कोड के साथ यानी कि अलग से स्टेट की टेबल अलग बन गई, बिल्कुल ही अलग बन गई। अब हम वहाँ देखो, यहाँ पे टोटल मिला के सिक्स रोज है, यहाँ पे सिर्फ फाइव रोज है, क्यों? क्योंकि जो रिपीटेशन वाला डेटा था वो यहाँ रिपीट करने की जरूरत थोड़ी है, वो तो सेपरेट पड़ा है। ठीक है, वैसे कोड मुझे दो जगह लिखना है तो ये कोड अब अपनी वैल्यू यहाँ से लेता रहेगा, यानी कि इस तरह से। ये देखिए सबसे बड़ा बेनिफिट आप समझे 3NF में लाने का। ठीक है, सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि भाई मेमोरी स्पेस बचेगा, बार बार मुझे जो है राजस्थान बिहार ये इस तरह से मल्टीपल टाइम रिपीट नहीं करने पड़ेंगे। दूसरा, ये ऑब्वियस सी बात है कि टेक्स्ट के बजाय न्यूमेरिक वैल्यू कम स्पेस घेरता है। ठीक है, ये दूसरा पॉइंट है। और पहला तो मैं बता ही चुका हूँ कि बार बार आपको यहाँ लिखना नहीं पड़ेगा, पूरा ये पोर्शन ही हट गया। ठीक है, सपोज अगर सारे स्टूडेंट इस कॉलेज के या स्कूल के सारे स्टूडेंट सिर्फ इन चार स्टेट से ही बिलोंग, इन तीन स्टेट से ही बिलोंग कर रहे हैं, राजस्थान, बिहार और महाराष्ट्र, वहीं से बिलोंग कर रहे हैं, तो आप उनको अगर सपोज जैसे हज़ार स्टूडेंट है तो हज़ार बार ये दोनों कॉलम रिपीट होंगे, डबल कर दें, टू थाउजेंड कॉलम्स जो है, सॉरी टू थाउजेंड टपल्स रिपीट हो रहे हैं बिना किसी रीज़न के। उसके बजाय मैं डायरेक्ट उनको इस टेबल में डाल दूँ तो ये राजस्थान, बिहार, ठीक है, महाराष्ट्र, इन तीनों स्टेट की ये टेबल बन गई, उनके कोड आ गए बस। तो ऑटोमेटिक आप सोचो कि 2000 टपल वो बचे, उसके बजाय कितने टपल में काम हो गया, यहाँ पे one two three four fifteen tuples में काम हो गया। तो आपने कितने सारे टपल्स बचा लिया, आपने लगभग 1985 टपल्स आपने बचा लिए, कितना मेमोरी स्पेस आपने सेव किया है। पहला तो कंसेप्ट ये है, ठीक है, यानी कि आपने मेमोरी स्पेस काफ़ी सेव किया। ठीक है, अब ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी को आपने कैसे दूर किया मैं समझा देता हूँ।
कि सिटी और स्टेट जो है वो जिप पे डिपेंड कर रहे हैं आइडेंटिफिकेशन के लिए, जैसा कि इस टेबल में मुझे दिख रहा है। जिप से ही सिटी और स्टेट का पता लगेगा, ठीक है। ऐसा थोड़ी है कि भाई ऑब्वियस सी बात है, अगर आप कहीं पे लेटर वगैरह भेजते हैं, हालांकि अब तो बंद हो गया, पहले भेजते थे तो जिप कोड लिखा जाता था। क्यों? क्योंकि खाली सिटी और स्टेट लिखने से काम नहीं होता है। किसी भी सिटी, बड़ी सिटीज़ के अंदर मल्टीपल जिप कोड होते हैं एरिया वाइज। जैसे सपोज हम बात करें गांधीनगर हो गया, अहमदाबाद हो गया, ठीक है, मुंबई हो गया, ये बहुत बड़ी बड़ी जो है सिटीज़ हैं, बहुत बड़ी, और यहाँ पे मल्टीपल जिप कोड्स हैं। तो जिप कोड लिखने का मतलब एक्चुअली किसी सिटी के अंदर भी पर्टिकुलर पॉइंट पर आपको पहुँचना है। तो जिप कोड से सिटी और स्टेट आइडेंटिफाई हो रहे हैं, उस स्टूडेंट का जो है एड्रेस एक्चुअली जो है हमें जिप कोड से मिलेगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें सिटी स्टेट जिप कोड पे डिपेंड कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये याद रखिएगा, इन दोनों को मैं एट्रीब्यूट नाम दे देता हूँ सी, ये दोनों, इन दोनों को मैं सी एट्रीब्यूट नाम देता हूँ। ये डिपेंड कर रहे हैं जिप पे, यानी कि सी किस पे डिपेंड कर रहा है, बी पे, इसको मैं बी नाम दे देता हूँ। सी अपने रिकॉग्निशन के लिए बी पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। पर जिप तो खुद एस I D पे डिपेंड है। अगर स्टूडेंट आईडी हट गया तो ये पता नहीं लगेगा ना किसका एड्रेस है, क्योंकि राज तो बार बार रिपीट हो सकता है, ज्योति बार बार रिपीट हो सकती है, विकास बार बार, क्योंकि नेम यूनिक नहीं होते हैं, पर आईडी तो यूनिक होता है ना। तो ऑब्वियस सी बात है ये वाला एट्रीब्यूट यूनिक एट्रीब्यूट पे डिपेंड कर रहा है, प्राइमरी की पे डिपेंड कर रहा है। तो अगर मैं इसे ए नाम दे दूं, प्राइमरी की को ए एट्रीब्यूट बना दूं, तो ये देखिए, सॉरी माय मिस्टेक, एक छोटा सा गलती हो गया कि सी जो है अपने रिकॉग्निशन के लिए जो है बी पे डिपेंड कर रहा है, ये बी है तो सी रिकॉग्नाइज होगा, लेकिन बी खुद ए से रिकॉग्नाइज हो रहा है, यानी कि ए है तो बी रिकॉग्नाइज होगा और बी है तो सी रिकॉग्नाइज होगा। तो ये ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी है, ठीक है। तो हमें ये हटानी होगी, it's a rule. Transitive dependency आपको हटानी है, तो उसके लिए करना क्या है, डिपेंडेंसी हटाने के लिए टेबल का दो पार्ट में तोड़ दो, तो ये सॉल्यूशन है, ठीक है भाई। यहाँ पे अगर हम देखें S I D name zip मैंने एक साथ ले लिया, तो अब इसके अंदर क्या हुआ, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी हट गई। कैसे, नेम भी एस I D पे डिपेंड है, जिप भी इस पे डिपेंड है, फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी शो कर ही रहा है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी कहीं बची नहीं क्योंकि वो टेबल ही में अलग ले गया। सिटी स्टेट इस पे बिलोंग कर रहे हैं तो ये टेबल ही सेपरेट बन गई, दोनों फुल्ली इस पे डिपेंडेंट है। यहाँ पे ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी मेरा पूरी तरह से खत्म हो गया, मैंने दूसरा कंडीशन भी जो है वो ट्रू कर दिया, ठीक है। और चूंकि जिप इधर भी ले रखा है मैंने एज अ फॉरेन की, ठीक है, तो ऑटोमेटिक दोनों टेबल कनेक्टेड है, ठीक है, ये हुआ। अब देखते हैं कि बाकी सारे जो नॉन ट्राइबल फंक्शनल डिपेंडेंसी बची है, यानी कि इसकी बात करें, ये बची हुई है, जो ट्राइबल डिपेंडेंसी वाली उधर ले ली, ये बची हुई, इन पे बात करें तो यहाँ पे ए टेंड्स टू बी वाला रिलेशनशिप होना चाहिए, यानी कि नेम जो है वो एस I D पे डिपेंड है, ठीक है। तो मैं इसको नाम दे देता हूँ वाई, इसको नाम दे देता हूँ एक्स। तो नेम एस I D पे डिपेंडेंट है, बिल्कुल सही। अब हम यहाँ पे देखें नेम क्या है, सुपर की है, बिल्कुल सही। और वाई जो है क्या वो कोई प्राइम एट्रीब्यूट है, ठीक है, अब अगर देखें तो नेम जो है प्राइम एट्रीब्यूट क्या होगा, जो किसी कैंडिडेट की का हिस्सा हो। याद रखिएगा प्राइम एट्रीब्यूट जो किसी कैंडिडेट की का हिस्सा हो, यानी कि वो प्राइमरी की शायद बन जाए, पक्का नहीं है। तो नाम की अगर बात करें तो हाँ नाम रिपीट होते हैं, मैं भी मानता हूँ, पर ये बहुत कम बार होता है। तो मे बी कहीं ना कहीं चांस है कि नेम भी जो है प्राइम एट्रीब्यूट बन सके, मे बी शायद वो की कैंडिडेट कैंडिडेट की बन सके, ठीक है, लेकिन जरूरी नहीं हर बार हो, लेकिन बन तो सकता है ना कैंडिडेट की। तो ये प्राइम एट्रीब्यूट कैटेगरी को फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे हमारी ये कंडीशन ट्रू हो गई, ये वाली, ठीक है, कि ए जो है यानी कि एक्स जो है वो सुपर की है, प्राइमरी की ऑब्वियस सी बात है। अब सुपर की क्यों? सुपर की मतलब the top most primary key जिसको डिकम्पोज ना किया जा सके। तो यहाँ पे तो इकलौता कॉलम है एस I D, इकलौती प्राइमरी की, तो ये सुपर की की तरह काउंट हो रही है। Super key is nothing else, combination of all candidate key is known as super key. By default S I D यहाँ पे सुपर की है। नेम जो है वो प्राइम एट्रीब्यूट है, तो ये कंडीशन ट्रू हो रही है इसके लिए। ये तीसरी कंडीशन भी मैंने ट्रू कर दी। साथ के साथ जिप देखें, जिप जो है वो नेम पे डिपेंड है क्या? नहीं, जिप डिपेंड है एस I D पे, यानी कि इसको अगर मैं जेड नाम दूं तो यहाँ पे ये हो रहा है, जेड भी है जो कि एक्स पे डिपेंडेंट है, ठीक है, फुल्ली फंक्शनल डिपेंडेंसी और पार्शियल डिपेंडेंसी मैंने अलग कर दी। तो इस तरह से यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मैंने तीनों चीज़ क्लियर कर दी। 2NF में भी कन्वर्ट है, ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी दूर करने के लिए मैंने जिनमें ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी क्रिएट हुई थी वो टेबल ही सेपरेट कर दिया पूरा, ठीक है। और मैंने ये वाली कंडीशन भी रिमेनिंग टेबल पे अप्लाई करके देख ली कि बाकी जो की एट्रीब्यूट्स बचे, बाकी जो नॉन की एट्रीब्यूट्स बचे हैं, ठीक है, क्या वो प्राइमरी की बन सकते हैं? यस बन सकते हैं। जिप भी प्राइमरी की बन सकता है, नेम भी प्राइमरी की बन सकता है, ठीक है, लेकिन ऑलरेडी एक प्राइमरी की मौजूद है, इसलिए वहाँ पे इन दोनों को प्राइमरी की बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब अगर ऐसे में कोई ऐसी कंडीशन आ जाए जो प्राइम की नहीं बन सकता हो, कैसे कि मैं नेम और सरनेम को मतलब फर्स्ट नेम और लास्ट नेम वाला कॉलम कर दूं, तो उसमें क्या होगा कि लास्ट नेम जो है वो रिपीट हो सकता है कई बार, ठीक है, फर्स्ट नेम हो सकता है रिपीट ना हो, ठीक है, या फिर एक काम करते हैं मोस्ट सिंपल कर देते हैं, फर्स्ट नेम रिपीट हो सकता है राज वर्मा और राज माहेश्वरी, ठीक है, तो यहाँ पे लास्ट नेम तो रिपीट नहीं हो रहा है लेकिन फर्स्ट नेम रिपीट होता है, तो फर्स्ट नेम जो है वो प्राइम एट्रीब्यूट नहीं है, वो की एट्रीब्यूट नहीं बन सकता, वो रिपीट हो सकता है, जबकि लास्ट नेम जो है वो रिपीट नहीं होगा, तो वो प्राइम एट्रीब्यूट है। तो फिर ऐसी कंडीशन में मुझे नेम को भी सेपरेट करना पड़ता है, यानी नेम के लिए अलग से टेबल बनानी पड़ती है, वहाँ एस I D ज्वाइन करना पड़ता, ठीक है। यानी इन शॉर्ट आपको करना क्या है, ठीक है, मैं स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ करना क्या है। एक टेबल लीजिए, ये आइडेंटिफाई कीजिए कि कोई भी एक एट्रीब्यूट क्या किसी दो की एट्रीब्यूट पे डिपेंड कर रहा है, जैसे सिटी और स्टेट, इस पर भी डिपेंड है, इस पर भी डिपेंड है, यस, ठीक है। तो अब अगर हम देखें कि ये दोनों इस पर भी डिपेंड है और ये दोनों इस पर भी डिपेंड है, लेकिन ये खुद इस पर डिपेंड है, तो इनडायरेक्टली ये दोनों इस पर डिपेंड है, ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ये हटाना है। प्रॉब्लम क्या क्रिएट करेगा, रिडंडेंसी, डाटा रिपीट हो रहा है, देखो ऑब्वियस सी बात है डेटा बार बार रिपीट हो रहा है, तो मैं क्या करूँ कि ये दोनों इस पर डिपेंड है, ठीक है, तो इस वाले कॉलम को रहना देता हूँ और इन दोनों कॉलम को हटा देता हूँ, ठीक है, हटा दिया भाई ये टेबल।
तो ये दोनों हटाए, ये दोनों कहाँ गए, ये दोनों इस पर डिपेंड है ना, तो इन तीनों की एक अलग टेबल बना देता हूँ, सिंपल। अब चूंकि ये दोनों इस पर डिपेंड है, ठीक है, तो मुझे स्टूडेंट का एड्रेस चाहिए, तो उसका जिप मैंने यहाँ डाल दिया और जिप से मुझे उसका एड्रेस मिल जाएगा। इस वाले जिप से ये एड्रेस, इस तरह से ये देखिए कनेक्टिविटी हो रही है, ये देखिए, तो ये ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी रिमूव कर दी, ठीक है। तीसरी चीज़ कि जो बचे हुए हैं उनमें देखो एक्स टेंड्स टू वाई या फिर ए टेंड्स टू बी जो है, ए जो है सुपर की होना चाहिए और बी जो है प्राइम एट्रीब्यूट होना चाहिए, भाई होगी कंडीशन ट्रू, ठीक है, ये भी क्लियर है। तो इस तरह से 3NF में कन्वर्जन किया जाता है। और क्यों किया जाता है रीजंस मैं बता चुका हूँ, डेटा रिपीटेशन को रोकने के लिए। ये दोनों इस पर डिपेंड कर रहे हैं, फर्स्ट पहले इस पर डिपेंड करेंगे, फिर सेकंड नंबर पे इस पर डिपेंड कर रहे हैं, तो इन तीनों की टेबल ही अलग कर दो ना। प्राइमरी की फॉरेन की का कंसेप्ट ही तो यही होता है, टेबल ही अलग कर दी, बात खत्म, क्लियर। तो ये चला गया बिल्कुल सेपरेट, पार्शियल डिपेंडेंसी खत्म हो गई, ठीक है, सॉरी हमारी ट्रांजिटिव डिपेंडेंसी खत्म हो गई, क्लियर। क्योंकि अब इस वाली टेबल में ये इस पर डिपेंड कर रहा है, पर इस पर इस टेबल के अंदर कोई भी डिपेंडेंसी नहीं है, तो ये फ्री है। तो ये वाला, ये तीन लॉजिक वाला क्रिएट ही नहीं हो रहा है, सिंपल प्रॉब्लम सॉल्व। उसी तरह से ये टेबल के अंदर भी हो जाएगा। तो ये होता है मेरा 3NF, third normalization form. Table 2NF होना चाहिए, आपको जो है ट्राइबल डिपेंडेंसी जो है वो हटानी है और उसके बाद में यानी कि टेबल्स के पार्टीशन करके ट्राइबल डिपेंडेंसी ख़त्म कर देनी है। अब जो टेबल बची हैं, जो दो टेबल्स या तीन टेबल जितने भी पार्टीशन हुए हैं, उनमें तीसरा वाला रूल लगा के देख लीजिए कि हर एक एट्रीब्यूट जो है वो की एट्रीब्यूट पे डिपेंड करना चाहिए, ठीक है, क्लियर। ये है तीन रूल्स 3NF के। मैं उम्मीद करता हूँ आपको 3NF पूरी तरह से यहाँ पे समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी क्वेरी है, कोई भी डाउट है या कोई चीज़ आप डिटेल में जानना चाह रहे हैं या कोई भी सजेशन या फीडबैक है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बताएं। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इसी तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो। हमारे इस वीडियो के नोट्स जो हैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। हमने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं और उनके नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। The Crazy Programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।